आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार एक एजी पैरा रिवलन को रहा करने का आदे उश्य दिया है वो पिछले 31 सालों से जेल में बंद है सुप्रीम कोट ने पूर प्रधान मंत्री राजीव गांधी हत्यकान के मामले में बड़ा फैसला किया शीर्श कोट ने इस मामले में उम्रकैत की सजा काट रहे दोशियों में से एक एजी पैरारी वलन को रिहा करने का आदेश दिया है जो कि पिछले 31 सालों से जेल में बंद है सुप्रीम कोट ने पिरारी वलन की रिहाई याचिका पर अपना फैसला 11 में को सुरक्षित रखा था इससे पहले सुनवाई के दोरान पीठ ने केंदर सरकार के उस सुझाव से असहमती जताई थी कि राश्ट्रपती द्वारा उसकी दया याचिका पर फैसले तक अदालत को इंतजार करना चाहिए दरसल पिरारिवलन ने सुप्रीम कोट में दायर अपनी याचिका में कहा था कि तमिलनाडू सरकार ने उसे रिहा करने का फैसला लिया था पर राजजपाल ने फाइल को काफी समय तक अपने पास रखने के बाद राश्ट्रपती को भेज दिया था जो की समविधान के खिलाफ है तो वही 11 में कोहुई सुनवाई में केंद्र ने पिरारिवलन की दयायाचिका राश्ट्रपती को भेजने के तमिलनाडू के राजजपाल के फैसला का बचाव किया था पूर्फ पीएम राजीव गांधी की हत्या के मामले में 19 साल की उम्र में गिरफतार किये गए पिरारिवलन को में 1999 में मौत की सजा सुनाई गई थी उस पर राजीव गांधी की हत्या करने वाले बेल्ट बम को ट्रिगर करने के लिए इस्तमाल की जाने वाली बैटरी खरीदने का आरोप लगा था इस मामले में साथ लोगों को दोशी ठहराते हुए सभी को मौत की सजा सुनाई गई थी साल 2014 में सुप्रीम कोट ने इसे आजीवन कारवास में बदल दिया 2016 और 2018 में जय ललिता और पलानी सामी की सरकार ने दोशियों की रिहाई की सफारिश की थी मगर बाद के राज्यपालों ने इसका पालन नहीं किया और आखिर में इसे राश्ट्रपती के पास भेज दिया लंबे वक्त तक दया आचका पर फैसला नहीं होने के वज़े से दोशियों ने सुप्रीम कोट का रुख किया था 21 में 1991 कोपूर्फ प्रधान मंत्री राजीव गांधी की तमिलनाडू के श्री पेरम बटूर में हत्या हुई थी जिसके बाद सभी आरूपियों को गिरफतार किया गया था फिलहाल सर्वोच अदालत ने दोशी पेरारिवलन को राहत दे दी है ब्यूरो रिपोर्ट प्राइम टीवी दोशी एजी पेरारिवलन को अब सुप्रीम कोट से बड़ी राहत मिली है तिस सालों की सजा काटने के बाद अब उन्हें की रहाई का आद एशर दे दिया गया है यह रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजिर होंगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार